हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं Astrologer Jatin Sehgal जी। जतिन जी, ब्रेक पर जाने से पहले आप हमें बता रहे थे कि परेशानियों को कम करने के लिए या फिर उन्हें बैलेंस करने के लिए दान पुण्य करने चाहिए।
जी जी। जी जी।
आपसे जानना चाहूंगी प्रॉब्लम्स किस तरह से ये दान पुण्य से कोरिलेट करती हैं, या फिर ये बोल सकते हैं कि ये एक पॉजिटिव कर्माज हैं?
जी, एक तो पॉजिटिव कर्मास तो हैं ही, इसके अलावा वैसे बताना चाहूंगा क्या होता है जब आप किसी गरीब की मदद करते हैं तो हमेशा क्या होगा उसके, मैं एक चीज ये बोलता हूं, मंदिरों में देने की बात नहीं कर रहा मैं, कि मंदिरों में बिल्कुल भी नहीं बोल रहा, मैं बोल रहा हूं कोई जरूरतमंद अगर आपको दिख रहा है उसको यदि आप देंगे दान तो उसके दिल से निकली हुई दुआ ही आपके लिए काम करेगी और साथ में आप अपने कर्मस को कहीं ना कहीं बैलेंस कर रहे हैं। और हर ग्रह की कोई ना कोई वस्तु होती है, अगर आप उसको किसी गरीब व्यक्ति को दोगे तो ऐसा नहीं कि आपकी नेगेटिविटी उसके पास चली जाएगी, ऐसा कभी मत सोचिए, क्योंकि मेरे को मालूम है कुछ गरीबों ने भी लेने से इंकार कर दिया, पता नहीं अपनी बला कौन सी डाल रहा है, ऐसा नहीं है। ये तो आपस में एक हेल्प करने का एक तरीका है, तो कहीं ना कहीं वो बैलेंस करते हैं हम अपने कर्मास को। जैसा मैंने बोला एक पासबुक की एंट्री की तरह, आप कितना बैलेंस लेकर के आए, आपने कितने अभी कर्मास में जमा करा दिए, तो कहीं ना कहीं आप देखते हैं बैलेंस होता चला जाता है। पहले मैं स्वयं भी विश्वास नहीं करता था, परंतु जब मैं इसकी रिसर्च में लगा रहा, पहले बहुत पढ़ता रहा, इसका बहुत अध्ययन किया मैंने ज्योतिष का और एक घंटों लगा रहता था, परंतु बाद में जब धीरे धीरे मैंने रिसर्चेस करी तो मेरे को समझ में आया कि ये ये इन ग्रहों की वस्तुएं होती हैं। तो इससे क्या है कि दान करने से अगर दिल से करोगे जी, जबरदस्ती वाला कोई भी दान सॉरी आपको हेल्प नहीं करेगा। हाँ, अगर आप दिल से दान करते हैं तो मेरे पास बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स वाले फोन आते हैं कि हाँ जी हमारा काम बन गया, कहीं ना कहीं हमारी जिंदगी में बैलेंस आया है जी, तो हम कहीं ना कहीं अब अच्छा लग रहा है। वास्तव में क्या होता है जब आप नेगेटिविटी ऑफ the planet, क्योंकि एक बैलेंस जब भगवान ने प्रकृति में भी बनाया है तो हम अपने में भी एक बैलेंस बना सकते हैं। आप अपने कर्मा अच्छा कीजिए, आप गरीबों की मदद कीजिए, ऐसा नहीं है एक तरफ तो आप दान कर रहे हैं, दूसरी तरफ कोई गरीब रिक्शा वाला जा रहा है, आप अपनी बड़ी गाड़ी में आपने उसको ठोक दिया और उसके बाद आप उसको गालियां दे रहे हैं, तो वो कर्मास वापसी खराब हो गए आपके। तो बेसिकली ये कर्मास को ही अच्छा करने का एक तरीका है कहीं ना कहीं दान करने से और गरीब की मदद, उससे क्या हो जाएगा कहीं ना कहीं वो भी अपने आप को पैम्पर कर पाएगा, क्योंकि आज हर चीज बहुत महंगी है, तो वो भी कहीं ना कहीं अपनी जिंदगी में बैलेंस लाएगा तो दिल से दुआ निकलेगी और वो कहीं ना कहीं काम करती है। क्योंकि ये पॉजिटिव, जिस तरह नेगेटिव एनर्जी होती है तो पॉजिटिव एनर्जी भी होती है, उस तरीके से वो हमारी दुआएं पॉजिटिव एनर्जी का काम करती है।
चलिए।